दोस्तो कोल्डरिंग पीने वाले लोग बच्चा पैदा क्यों नहीं कर सकते? आखिर कोल्डरिंग कैसे हमारे शरीर में मौझूद फेपड़ों को फार देती है? और कोल्डरिंग पीने के बाद डकार क्यों आती है? क्या आपने कभी सोचा है कि जिसे आप ठंडा समझ कर पीते हैं वो शरीर में जाने के बाद आखिर करता क्या है? कोल्डरिंग पर अगर सबसे ज़्यादा किसी चीज के बारे में सवाल उठाया जाता है तो वो है इसमें मौझूद चीनी लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी कि चीनी का नुकसान तो बस एक ट्रेलर है इसमें और भी इतनी सारे नुकसान पहुचाने वाली चीज मौझूद है जिसके बारे में जादता लोग नहीं जानते सबसे पहले तो लोगों में ये गलत पहमी है कि कोल्डरिंग पीने से पेट की गैस पहार निकलती है इसलिए चली आज हम शुरुवात यहीं से करते हैं कोल्डरिंग में सबसे ज़ादा पानी की मातरा होती है अब यहाँ पानी मतलब आपके घर में आने वाला पानी नहीं सबी तरह के कोल्डरिंग को बनाने के लिए कार्बोनेटिट वाटर का इस्तमाल किया जाता है जिसे सोडा वाटर के नाम से भी जाना जाता है एक ऐसा पानी जिसमें कार्बन डायोकसाइड गैस पहले से ही मिलाय गया होता है यही वज़ा है कि कोल्डरिंग पीने के बाद बार बार डकार आने लगती है क्योंकि जो गैस कोल ड्रिंग में पहले से मौजूद होती है शरीर में जाने के बाद हमारा शरीर उसे बाहर निकालने की कोशिश करने लगता है जिससे लोगों को ऐसा लगता है कि उनके पेट की गैस बाहर निकल रही है दोस्तो कोल ड्रिंग क अभी भी बाकी है कोल ड्रिंग की कैसी चीज है जिसमें पचाने लायक कुछ भी नहीं होता इसलिए छोटी आच से होकर सीधे खून में पहुच जाता है एक 500 मिली लीटर की कोल ड्रिंग में लगपग 40-50 ग्राम चीनी मौजूद होती है जो कि ऐसे देखा जाए तो 10-12 चमच के बराबर होती है जब इतनी चीनी एक ही बार में हमारे शरीर में जाती है तो हमारा शरीर इंसुलिन नाम का हॉर्मोन बहुत जादा मात्रा में रिलीस करने लगता है जिससे की डाइबटीज जैसी वीमारी होने का खत्रा भी बहुत जादा बढ़ जाता है चीनी हमारी आत और शरीर के दूसरे हिस्से में जमा होने पर व्यक्ती मोटापे का शिकार होने लगता है लेकिन जिस तरहाँ छोटी सी कोल्डरिंग की बोतल में 10 से 12 चमच के बराबर चीनी मौजूद होती है अगर इतनी चीनी का कोई व्यक्ती एक ही बार में इस्तमाल करता है तो उसे घब प्रवाइट करता है बार-बार कोल्डरिंग का इस्तमाल करने पर उसमें मौजूद ये फॉस्फॉरिक एसिड शरीर में कैल्शियम को एप्सॉर्फ होने से रोकने लगता है जिससे कि शरीर में कैल्शियम की कमी हो जाती है और हट्टियां भी धीरे-धीरे कमजोर होने लगता है और इसकी कहानी यहीं खत्म नहीं होती आपको क्या लगता है कि सिर्फ शराब या फिर ड्रक्स की लट लगती है अगर आप ऐसा सोचते हैं तो बिल्कुल गलग सोचते हैं कोल्ड रिंग बनाने वाली कंपनी इतनी बेवकुफ नहीं है जो कि अपने शिकार को यूह ही जाने देगी हाँ एक बात और याद आई कोल्ड रिंग को सौफ्ट रिंग के नाम से भी जाना जाता है सौफ्ट सौफ बोल के लोग इसे इतना सौफ्ट समझ लेते हैं कि उसे लगता है कि इसे पीने से कुछ होता ही नहीं लेकिन ये आपकी भूल है कोल्ड रिंग में बंदे की सुस्ती गायब हो जाती है और बहुत अच्छा महसूस होने लगता है लेकिन अफसोस की बात ये है कि ये खुशी जादा देर तक नहीं रहती थोड़ी देर में ही बंदा पहले सी भी जादा ठका हुआ महसूस करने लगता है फिर थोड़ी देर की खुशी पाने के बंदे को बार-बार कोल्टरिंग पीने के लिए मोटिवेट करने लगता है और इस तरह धीरे-धीरे अच्छा खासा इंसान कोल्टरिंग की लटका शिकार हो जाता है दोस्तो कोल्टरिंग पे दो चीज़े ऐसी भी होती है जिसमें कैंसर जैसी बीमारी पैदा करने की ताक अब इसे कमपनी की मजबूरी समझे या फिर हम लोगों की बेफकुफी जब तक कि कोई भी चीज़ देखने में अच्छी ना हूँ लोग उसे खरीदते ही नहीं इसलिए सिर्फ कोडरिंग पे ही नहीं बलकि बहुत सारी चीज़ों में आर्टिफिशल कलर का इस्तमाल किया डाल सकता है जादतर आर्टिफिशल कलर कार्सिनोजैनिक होते हैं जो कि शरीर में कैंसर जैसी विमारियों को जन्म देने की ताकत रखते हैं अब आपको पीना ही है तो कुदरत के बनाए कोल्टरिंग पियो कोई कमी नहीं है ये टेस्ट में भी अच्छे हैं और आपके शर शरीर को भी फायदा पहुचाता है तो दोस्तो ऐसी तरह कोल्टरिंग हमारे शरीर को नुकसान पहुचाता है